दर्शकों, मीडिया में छाए रहने और पॉपुलैरिटी का शौक जब हवस बन जाए ना, तो इंसान किसी भी हद तक जा सकता है। और सोशल मीडिया के दौर में तो ये रोग पागलपन की हद को पार कर गया है। खुद को सुर्खियों में रखने या ज्यादा से ज्यादा लाइक पाने की हवस में लोग कैमरे के सामने अपने कपड़े तक उतारने में नहीं झिझक रहे हैं। आजकल ये शौक प्रशासनिक अधिकारियों में ज्यादा फैलने लग गया। ये अधिकारी प्रशासनिक स्तर पर कोई कमाल करे या ना करे, अपने आप को सोशल मीडिया में ईमानदार, हेल्पिंग और गुणवान, ज्ञानवान दिखाने में काफी सक्रिय हैं। कोई सड़क पर खड़े होकर आवारा लड़कों से ट्रैफिक के सवाल कर रहा है, तो कोई फिल्मी गाना गुनगुना रहा है और कोई ऑनलाइन कार्रवाई करके कर्मचारियों को सस्पेंड कर दे रहा है। कुल मिलाकर आजकल आईएएस स्तर के कुछ अधिकारियों को भी फैन फॉलोइंग का शौक चर्राया हुआ है। काम कम दिखावा ज्यादा की नीति पर चलने वाले ये अधिकारी अपने साथ कैमरा ले जाना नहीं भूलते। इसमें मजबूरन साथ देते हैं उनके मातहत कर्मचारी, जो डीएम के सामने डर के मारे या चापलूसी के चलते उनकी तारीफ करते हैं और वीडियो को वायरल करते हैं। कुछ ऐसा ही नया नया शौक पाले एक आईएएस अधिकारी पर उनका यही शौक भारी पड़ता नजर आ रहा है। मामला है मध्य प्रदेश के बालाघाट का। balaghat collector साहब पहुंच गए सुदूर आदिवासी क्षेत्र स्थित एक प्राइमरी स्कूल में औचक निरीक्षण करने, और इस सरप्राइज विजिट में उन्होंने बच्चों का ज्ञान परखने के लिए गणित का एक सवाल हल करने के लिए दे दिया। बच्चों को बोर्ड पर संख्या 441 लिखकर उसमें 4 का भाग देने को कहा गया। जब बच्चे ये सवाल हल नहीं कर पाए तो उन्होंने कक्षा की शिक्षिका श्रीमती सोना धुर्वे को भाग का ये सवाल हल करने के लिए दे दिया, लेकिन वो भी ये सवाल हल नहीं कर पाई और सवाल का गलत उत्तर दे दिया। इस पर कलेक्टर साहब भड़क गए। कलेक्टर डॉक्टर मिश्रा ने उन्हें जम के फटकार लगाई और उनकी एक वेतन वृद्धि यानी कि इंक्रीमेंट रोकने और हेड मास्टरी के प्रभार से उन्हें तुरंत हटाने के निर्देश दे दिए। कलेक्टर साहब के निर्देश पर उनके कर्मचारी इस पूरे वाकये का वीडियो बना रहे थे। इन्हीं अधिकारियों ने साहब के कहने पर यह वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया और इसी दिन एक और शिक्षिका दिनेश्वरी राहंगडाले से भी साहब ने सवाल किया, पर उन्होंने भी उत्तर गलत दे दिया। खुद कलेक्टर साहब भी अपने फेसबुक पेज से एक समाचार जारी करते हैं और लिखते हैं, मोहगांव की प्रभारी प्रधान पाठक नहीं समझा पाई सरल सा गणित। यहाँ उल्लेखनीय ये है कि आदिवासी क्षेत्र के प्राइमरी स्कूल में तैनात सहायक शिक्षिका श्रीमती सोना धुर्वे स्वयं आदिवासी हैं और डॉक्टर girish mishra 2013 बैच के आईएएस हैं और बालाघाट के कलेक्टर हैं। वायरल वीडियो से साहब हीरो बन गए, लेकिन आगे जो हुआ वो इस कांड का सबसे बड़ा ट्विस्ट बन गया।
मिश्रा जी के निर्देश पर वायरल हुआ ये वीडियो भोपाल के एक पत्रकार गोविंद गुर्जर को मिलता है। पत्रकार गोविंद जी ने इस बात की छानबीन करने के लिए बालाघाट बालाघाट के कलेक्टर डॉक्टर girish mishra को कॉल करके पूरी बात समझने की कोशिश करते हैं। साथ ही ये भी बताते हैं कि जिले के सर्वोच्च अधिकारी द्वारा एक छोटे से कर्मचारी से अचानक पूछे गए सवाल पर कर्मचारी का हड़बड़ा कर गलत जवाब दे देना स्वाभाविक है। इसी बातचीत के बीच में अचानक पत्रकार ने भी कलेक्टर मिश्रा से एक अंग्रेजी का शब्द यानी कि ग्रामर शब्द का की स्पेलिंग पूछ ली और यह भी कह दिया कि आप तुरंत इसका जवाब दें और यह भी कह दिया कि गूगल सर्च भी ना करें। तब प्रकांड पंडित, तीनों लोकों के ज्ञाता, जन्मजात मेरिट के स्वामी, जानवरों के डॉक्टर, वर्तमान और आईएएस मिश्रा जी ने जो स्पेलिंग बताई उस पर शायद सीबीएसई के किसी प्राइमरी वाले विद्यार्थी को भी हंसी आ जाए। आप भी सुनिए।
और कुछ
हाँ, उनका इंक्रीमेंट एक तो रोक रहे हैं और उनको एक्चुअली वो सहायक शिक्षक हैं तो उनको जो प्रभारी प्राचार्य के पद से हटा रहे हैं।
अच्छा। अच्छा सर, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए आप पूरे मध्य प्रदेश में काफी बिगड़े हुए हैं, तो नहीं लगता रूट लेवल पे एक सुधार की जरूरत है? क्योंकि कई लड़कियां दस हजार छह सौ तीस लड़कियां स्कूल छोड़ देती हैं सिर्फ इसलिए कि उनको टॉयलेट।
नहीं नहीं, अलग अलग एक्टिविटीज में हम काम कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे बालाघाट में स्कूल लौटे अभियान हम चला रहे हैं, जिसमें हमने जो आइडेंटिफाई किया नौ हजार बच्चों को आइडेंटिफाई किया है और उनको हम लगातार उनका एडमिशन भी करा रहे हैं।
हम्म। जी।
हमारी टीम लगातार जा रही है। जो ड्रॉप आउट बच्चे हैं।
सर सर ऐसा नहीं लगता एट रैंडमली आपने इंस्पेक्शन किया तो कई बार जैसे वो लेडी है बड़ा कॉन्फिडेंट पढ़ा रही है, हालांकि उसका क्वेश्चन गलत था, कई ऐसे टीचर्स हैं जो बोल ही नहीं पाते जब डीएम इंस्पेक्शन कर।
नहीं तो हम इन ऐसे टीचर्स का अभी अभी क्या हुआ था, क्लास वन और टू का टीचर्स का ट्रेनिंग हुआ, उनकी टेस्टिंग हुई।
हम्म।
Tribal एरियाज में हमने प्लान ये किया है कि सारे टीचर्स का हम रैंडम जो है टाइप में प्लान करके इनका टीचिंग शेड्यूल बनाएंगे और इनका टेस्ट लेंगे।
हम्म।
ऐसे टीचर्स जिनमें कोई सुधार नहीं होगा टीचिंग में, उन पे कार्रवाई करेंगे।
सर जैसे रैंडमली आपने उन लेडी महिला का, जो लेडी थी उनका टेस्ट लिया, वो क्वेश्चन नहीं कर पाई। सर आ, आ, ऐसे ही मैं आपको बताया कि कई ऐसे टीचर्स हैं जो बोल तक नहीं पाते हैं। चलिए सर मैं रैंडमली आपसे पूछ लेता हूँ, आप ग्रामर की स्पेलिंग बता देंगे? ग्रामर की स्पेलिंग, ग्रामर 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 जो होता है उसकी स्पेलिंग बताइए सर, बताइए, गूगल मत करिए, बताइए।
जी। हाँ हाँ हाँ, G R A double M E R.
हाँ, G R A double M E R है ना?
हाँ जी।
ग्रामर की स्पेलिंग, ग्रामर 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 जो होता है उसकी स्पेलिंग बताइए सर, बताइए, गूगल मत करिए, बताइए।
हाँ हाँ हाँ, G R A double M E R.
हाँ, G R A double M E R है ना?
हाँ।
यानी अगर भोपाल के पत्रकार गुर्जर सवाल न पूछते और बालाघाट के वरिष्ठ पत्रकार उमेश भाई इस पर खबर न चलाते तो आप जान ही नहीं पाते कि वेटनरी के डॉक्टर बनने की परीक्षा पास करने के बाद देश की सबसे बड़ी परीक्षा भी पास करने वाले प्रकांड पंडित और अपने अपार ज्ञान से महिला प्राइमरी शिक्षकों को मात देने वाले साहब को साधारण सी स्पेलिंग भी नहीं आती है। मिश्रा जी बीजेपी विचारधारा के करीबी माने जाते हैं। पिछली कांग्रेस सरकार में पन्ना जिले के इकलौते कांग्रेसी विधायक शिवदयाल बागरी की उपेक्षा का आरोप भी मिश्रा जी पर लग चुका है, जब वे पन्ना के जिला पंचायत सीईओ के पद पर पदस्थ थे। आरोप यह भी लग रहा है कि मिश्रा जी की कार्रवाई में जातिगत भेदभाव नजर आता है।
कलेक्टर महोदय girish mishra के द्वारा आकस्मिक निरीक्षण किया गया और निरीक्षण के दौरान जो कि सोना धुर्वे के द्वारा जो सवाल गलत बताया गया, उस सवाल को गलत बताने पर ट्विटर हैंडल पर जो girish mishra के द्वारा वायरल किया गया और उसी जगह पर उसी तरह का सवाल जो है एक दिनेश्वरी रहंगडाले को भी दिया गया, जिसको उन्होंने सो कॉज नोटिस जारी किया है उनके गलत उत्तर लाने पर। तो इस तरह से आप ये वीडियो के माध्यम से देख रहे होंगे कि एक महिला का किस तरह से, क्योंकि वो आदिवासी महिला है और आदिवासी महिला को उन्होंने जिस तरह से ट्विटर हैंडल पर एक मानसिक रूप से प्रताड़ित करने का उन्होंने काम किया, जब वही इस बात को वीडियो के माध्यम से जब जो कि भोपाल के पत्रकार, टाइम्स now पत्रकार जो कि भोपाल से हैं, गोविंद गुर्जर के द्वारा उन्होंने चर्चा किया, girish mishra से जब उन्होंने चर्चा के दौरान जब एक ग्रामर का उन्होंने जब स्पेलिंग पूछा तो ग्रामर का स्पेलिंग जो है कलेक्टर महोदय के द्वारा गलत दिया गया। तो जब उन्होंने एक शिक्षिका को पनिश किया है तो इस उनकी इस गलती पर कलेक्टर को कौन पनिश कर सकता है, ये एक अहम सवाल है। तो ये ये एक बहुत बड़ा एक वो है कि भाई आप बहुत बड़े एक जिले के कलेक्टर हैं और कलेक्टर होने के नाते आपने निरीक्षण किया, अच्छी बात है, लेकिन आपने भी सवाल का जो है गलत जवाब दिया तो इस, इसकी इसका आपको कौन पनिश करेगा, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है। तो इस तरह जो है एक जाति भेद एक कलेक्टर महोदय के द्वारा करना ये बहुत गलत बात है और इससे ये इंगित होता है कि आज भी जो है जाति भेदभाव जो है उच्च जातियों में बना हुआ है।
विशेष जाति वर्ग के कर्मचारियों को गलती पर सीधे सस्पेंड या बर्खास्त कर देते हैं, जबकि बाकियों को सिर्फ कारण बताओ नोटिस देकर मामला निपटा दिया जाता है। पिछले एक महीने में निलंबित शिक्षकों पर अगर नजर डालें तो छात्रावास अधीक्षक शंकर लाल गजबिये, शिक्षक अमित भलावी, वामेंद्र नायक, शशि भूषण फुलमारी जैसे सरनेम वाले ही ज्यादा लोग इसमें शामिल हैं। जिस सोशल मीडिया का उपयोग करते हुए मिश्रा जी वाहवाही लूटने के फिराक में थे, वही सोशल मीडिया अब मिश्रा जी के व्यवहार पर और ज्ञान पर सवाल उठा रहा है। कॉलेजियम से भर्ती जजेस की तरह अब आईएएस की भर्ती प्रक्रिया पर भी सवाल उठने लगा है, जिसमें सबसे ज्यादा संदेहास्पद है इंटरव्यू सेक्शन।
दर्शकों, आपको भी इस पर सोचना चाहिए कि क्या हम किसी के भी जो व्यक्तिगत बातें हैं उसको सोशल मीडिया पर क्यों वायरल कर देते हैं, या फिर ऐसी कार्रवाई सरकारी अधिकारी जब किसी स्कूल में जाते हैं तो वहां पर छोटे से स्कूल में छोटे से कर्मचारी के ऊपर क्या बीतती होगी जब जिले का सबसे बड़ा प्रशासनिक अधिकारी वहां पहुंचता है और उससे अचानक सवाल कर देता है। हड़बड़ाहट में स्वाभाविक है कुछ ना कुछ गलत उसके मुंह से निकल जाएगा और इसका वीडियो बनाकर अगर वायरल कर दिया जाए तो उस कर्मचारी की मानसिकता पर, उसकी मानसिक स्थिति पर क्या गुजर सकता है, ये वाकई विचारणीय प्रश्न है। और अधिकारियों को इस प्रकार की कार्रवाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ये आपको सोचना है।